लिया। अब समझते हैं geopolitics of India Sri Lanka China triangle. जैसा मैं रिपीटेडली कह रही हूँ कि श्रीलंका में चाइना बहुत ज़्यादा, बहुत अंदर तक जा चुका है। अगर हम चाइना का देखें किस तरह से वो कंट्रोल कर रहा है, तो देखिए पहले तो चाइना का बहुत ज़्यादा फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, वो फोर्थ लार्जेस्ट फॉरेन लैंडर है। जहाँ जहाँ पर उसने इन्वेस्ट किया, उसका एग्जांपल है आपका Hambantota port, Mattala airport, Colombo port city, और साथ में ये लार्जेस्ट इंपोर्टर और एक्सपोर्टर भी है श्रीलंकन प्रोडक्ट्स का। तो आप इससे समझ सकते हो कि किस लेवल पे चाइना वर्कआउट कर रहा है। उसी तरह मिलिट्री और नेवल प्रेजेंस है, मतलब कि चाइना बहुत सारे मॉडर्न जो आर्म या वारफेयर वेपन्स है वो श्रीलंका को दे रहा है। रिसर्च वेसल डिप्लॉय कर रहा है इंडियन ओशन को। इंडियन ओशन को वो कंट्रोल करना चाहता है चाइना, ताकि जो उसका मलक्का डायलेमा है, जो मलक्का से होते हुए उसके शिप्स क्रॉस करते हैं, उसको वो हैंडल कर सके। तीसरा है कि new forum for Indian Ocean island nation, ये जो है कहीं ना कहीं इंडिया का जो इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन या आई ओ एन एस है, इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम, इसके अगेंस्ट है। मतलब कि आप देख रहे हो कि दोनों इंडियन ओशन में है और दोनों चाह रहा है कि इंडियन ओशन को कंट्रोल करना। तो कहीं ना कहीं इंडिया का जो as a net security provider का जो रोल है वो इससे इम्पैक्ट पड़ेगा। फिर टेक्निकल असिस्टेंट, मतलब चाइना ने एक्सटेंड किया है 800 million for partnership in health and housing sector. तो ये जो आपका दिख रहा है clout of China over Sri Lanka, आप देख सकते हैं। लेकिन आप समझते हैं कि इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा इंडिया पे। पहला तो हमारा जो मैरीटाइम सिक्योरिटी है वो थ्रेटन्ड होगा, क्योंकि हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि इंडियन ओशन फ्री रहे किसी भी मिलिट्री प्रेजेंस के। तो चाइना लेकिन टोटली इसमें घुसता चला जा रहा है, वो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के थ्रू हो या अलग अलग पोर्ट्स पे को बना के हो, ठीक है। दूसरा है कि फेवरिंग चाइना ओवर इंडिया, मतलब कि कई बार हमारे जो नेबरिंग स्टेट्स हैं वो क्या करते हैं, इंस्टेड ऑफ uh, हमारे साथ uh, uh, मतलब कि हमें छोड़ के वो चाइना के ज़्यादा क्लोज हो जाता है। जैसे कि नेपाल हो गया, नेपाल में आप देख रहे हैं, उसी तरह श्रीलंका में देख रहे हैं। फिर प्रीवियसली आप हिस्टोरी वाइज देखो तो मालदीव्स में यही हुआ था। तो चाइना जहाँ जाता है वहाँ पे ना इंडिया के लिए चैलेंज क्रिएट कर देता है, उसका इम्पैक्ट ऑन ट्रेड। तो वे अहेड वही है कि हमें इंडिया श्रीलंका टाइज को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है। कैसे? तो देखो, तो हम लोग का पहला तो बुद्धिस्ट एक्सचेंज, जो हमारा सॉफ्ट पावर है, हमारा जो कल्चरल एक्सचेंज या पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट है, उसको स्ट्रॉन्ग करके। दूसरा कि handing over sacred Sita temple stone हमने दिया था from Sri Lanka for the propose Ram temple in Ayodhya, ये दिखाता है। फिर फिशरमैन का इशू, इसको रिजॉल्व करे जल्दी से जल्दी, ताकि ये हमारे फ्यूचर रिलेशन में कोई बाधा क्रिएट ना करे। तीसरा, कनेक्टिविटी बिल्ड करना, trade and investment, religious link जैसे बुद्धिज़्म के थ्रू, ये कुछ तरीके हैं। वे अहेड में वही है कि हमें नए नए डोमेन सर्च करना चाहिए और ज़्यादा इंटरकनेक्ट और अपना जो लेवरेज है श्रीलंका में वो बढ़ाना चाहिए इंस्टेड ऑफ चाइना।
क्योंकि India is a good power, India is a ऐसा पावर है जो हर तरह से हेल्प करता है, ना कि सिर्फ अपने नेशनल इंटरेस्ट का देखता है। ये सिर्फ नेबरहुड में ही नहीं, हमने अफ्रीका में भी देखा। चाइना लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेटिव उसका पॉलिसी रहता है। साथ में अपने एक्सपीरियंस शेयर करना, strengthening cultural relation, cooperation in maritime security, ये ऐसे रीजन एरियाज़ हैं जिसमें इंडिया और श्रीलंका अपने रिलेशनशिप को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने ये पूरा जो इंडिया श्रीलंका टाई है उसको समझ लिया। आई होप आपको वीडियो अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तभी मुझे ऐसे और वीडियोस बनाने में अच्छा लगेगा। So please thank you.